अब बूर्डि गे स्टुड़ेंग हरियों वेल्कॉम तो मैं क्लाक्स स्टेंडर एंग सब्जेक्ट में चेप्टर नॉमर 9 आज 9 हम स्टार्ट करेंगे पार्ट वन नाइन चेप्टर में आपका ममता चेप्टर का नाम है मंता, इसका राइटर है जै संकर प्रशाद, तो राइटर कौन है, जै संकर प्रशाद, इनका जन्व कम हुआ था, तीज एक अठारा सो नवासी, एनकी तीज जन्वरी 1889 को बनार्सी भी हुआ था, जै संकर प्रशाद का जन्व कम हुआ था, मैं इसका र है ना राव साथ क्या है मांटा के राइटर है जैसल का प्रशाम उके इनका जर्म करूआ था के दिन है ओके तो आज हम इनके बारे में कुछ जा रहे हैं चैप्टर मम्ता इसमें क्या क्या चैप्टर में क्या दिखाया रहा है आपेस नमर 57 चैप्टर नमर अन्नाई के जैसे बेटी के लिए पिता की चिंता इसमें क्या है आपके बारे में मैं बता रहे हैं कि इसमें बेटी के लिए पिता का चिंता अनिवार जाए बशले को एव इे अरतिरी को देवता माना गया है या बार्थि madurerakti को हम क्या मानते हैं महान में मान देवता माने मैं मानको की मीमान तो देवता से किसना हम तो थे ततिरिश्यों करते हैं और बच्चों हमको अपने अतिति और महमान का बहुत ही मान संपान रखना चाहिए आधर करना चाहिए तो अगर वो आते हैं हमारे घर में तो हमें खुशी होती है और हम उनका तुल्ला देवता से करते हैं उसके धर्म और जाती पर ध्यान दिये भीना ही उसका स्वागत करने के लिए क्या करते हैं हम तयार जाते हैं हम न तो उसके जाती पाती का ध्यान देते हैं और न उसके धर्म के पे जाते हैं ना उसके बारे बस सिर्फ ये जाए जाते हैं कि हमारे दर्वाजे पर कोई अतिथी आया, मिमान आया है, तो हम उसका आधर सतकार मान समान कैसे करें, और हमें बहुत खुशी होती है, और हमें ऐसा ही करना चाहिए, तो इतिहार के आधार पड़ लिखी गई, जैसंकर परशाद की कहानी, प्रमुख सुत्र में क्या है, बंधा हुआ है, है ना, प्रमुख सुत्र है, अतिथी देवो हुआ, उनका जैसंकर परशाद का सुत्र क्या था, अतिथी देवो हुआ, यनि कि अतिथी का तुलना हम देव से करते हैं, कहानी की मुख्य पात्र मंता इसी भाना के अनुसार बने है, कहानी की मुख्य पात्र मंता इसी भाना से बनी हुई है, इसका सब त्याग में आचन ह में प्रभाइद की विना नहीं रहती है तो हम चलिए आगे पढ़ेंगे आगे देखेंगे कि जैसंगर परशाद का जन्म एक अठाल नमासी में वनार्शी में परशाद जी मुलतक कभी है क्या है यह कभी है उन्हें नाटक कान या निवांद और पन्याद की लिखें उनकी रचनाव में मुगलत रूप से भारत की अत्यासि संस्रीति को जलत मिलती है उनके प्रमुख नाटक है चंद्रगुप सब लिखें चलिए इनके जैसंकर जी की प्रमुख नाटक कौन है जैसंकर प्रशाद के प्रमुख नाटक है है चंद्रगुप लिखें चंद्रगुप ओके चंद्रगुप फिर असकंद्रगुप असकंद्रगुप द्रुश्वामिनी धुरू स्वामी नि, काम ने आई नि, इत्या भी बहुत सारे हैं बच्चों, है न, लार हम उनका प्रसीद महा काब्या है, उनका उनका प्रसीद महा काब्या है, महा काब्या है, उनका निधन, उनका निधन मिल्टू, है न, देख, आपको जानते हैं न, बच्चों, निधन किसको बोलते हैं, उनका निधन 14, 1, 19, 37 को हुआ था, को हुआ था, तो हमारे जैसंगत प्रसाद जी के प्रमुक नाटा के चंद्रगुत, असकंद्रगुत और ध्रूर स्वामेनी, कामा यानी है न, उनके प्रसीद महा काब्या, इसका निधन 14, 1, 19, 37 को हुआ था, इसके आगे चले, जैसंगत वारा रचित इस कहानी की नाई का मामता है, मामता क्या है, मामता बिध्वा है, रोतास दुर्गे के मंत्री चुड़ामणी, अपनी इस एक मात सिनेर पर पालिता पुद्री के दुख से अत्यात दुखी है, हम जब इसमें पढ़ेंगे, तो इस स्टोरी का कहानी आपको पता चलेगा, ओके, तो वह दुखी है, मैं ओरल में ऐसे बता दुगे आपको, बेव उसका भवी से सुरक्षित करने के परियास में परियास करते है, उसका भवी से क्या करते है, सुरक्षित करने के परियास करत है कि पुत्री तुम्हें पाल लेलो तुम्हारे काम आगे लेकिन वो क्या करती है उसे वापिस अपने पीदा के पास लोटा देती है डोलियों में छिपकर बैठे बैठे पठान चनिकों के आगले ही दिन दुर्ग पर अधिकार कर लिया चुरामनी वहीं मारे गए कि मंता मा से सुरक्षित कासी उत्तर में इसी एक विहार पुर में जा पहुंची वहीं रहने लगी लंपा समय बीट गया अपनी जोपरी में बैठी मंता दीब के आलोग में पाठ कर रही थी कि एक विशन और हतास आकरिती ने आकरिती कि ने आस्रे मांगा संकोच पुर्वक मंता ने हतीती धर्म का पालग करते हुए उस पठीक को आस्रे दिया पठीक मिल सांदे किसको बलते है राही है ना तो उसको क्या किया आस्रे दिया कि हाँ हमारे यहां आ जाईए और बच्चों चलिए वह पठीक कोई और नहीं घुमायू था जितने सुबह होने पर अपने एक सैनी लिजा और इस ब्रिधा के टूटी जोप्डी बनवाने का अधेजिया जो घुमायू था वह इस यह ब्रिधा विद्वा थी तो उसको क्या हुक्ण दिया था कि आप आपके जोप्डी बन्वा दो अच्छी तरह थी कि बन्वाने का अधेज या मंता 7 ब्रस की सब्सक्राइब कितने व्रस की हुई थी मंता पर चली गई उस अस्थान पर एक आकर्षक मंदिर बना दिया जिससे सिला लेक पर साथो देश के नरेश हिमाय और उसके पुत्र अकबर का नाम को था किन्तु मंत्रा का कहीं जिक्र नहीं था हुमाय को पेटा पाने में चो हुमाय को बेटा का नाम अकबर लेकिन वो उसके उपर सौंपर चली गई थी तो हुमाय ने क्या किया महा एक महल जोपरी अच्छा सा बना दिया था लेकिन महा क्या था मंत्रा का कोई जिक्र नहीं था तो 50 पेशे से 58 आएंगे और देखें के कि आपको इसमें बताया रोटास दूरी के प्रकोष्ट में बैठी हुई होती मंता शोणू के तिक्छन गंभीर प्रवाय को देख रही थी मन में वह बेदना बेदना मीं पीरा मस्त में आंधी आंखों में पानी की बर्सात लिये वह बिकल रही थी बेदना पीरा आंखों में आंखों में आंशु में वह क्या करें थी बिकल रही थी है ना वह तास दुर्गिंगे मंति चुड़ा मनिं की एक मात्र दुहिता थी है ना दुहिता में पुत्री दुहिता थी दुहिता में पुत्री ओके बट्रि चलिए यहाली देते हैं किसको बट्रे है दुहिता पुत्री को पुत्री चलिके पुत्री दुहिता उसके लिए कोई आभावना संभधा प्रंदुवा विद्वाति उसकी विदमना का अंत कहा था उसकी बिढ़ना काहा था, चुरामणी ने चुप्चा उस प्राकोष्ट में परवेस किया, शोन के प्रवा और उसके कलनाद में ममता अपना जीवन मिलने से वेसूदी थी, पिता का आना न जाना, पिता का आना न जान सकी, चुरामणी विवसित हो उठे, और स्ने पलिता और उनके प्यार मंता उभड़ाया, और वो सोच रहें कि हम इसके लिए क्या करें, हना, ऐसा प्राय होता प्रम्तु, आज मंत्री के मन में बड़ी उंदू सिंता थी, पैर सीधे ना करते थे, क्या करते थे, पैर उनके सीधे नहीं करते, तो वो बहुत चिंतित थे, एक पह कुछ समय बीत गया, तो वो क्या गयए, किसके पास में मंता के पास गये, उससे नहीं के पीछे दस सेवग चांदी के बड़े थाले में घोकर कर देखा, मंत्री ने सब थालों को रखने का संकेत दिया अनुचा थाल रख कर चले गए मंत्री ने क्या किया कि आप सब यहां थाल रख दाओ और आप चले जाओ ओके ठीक है चले जाने का मंता ने पुछा यह क्या है पिता जी मंता ने पुछा, यह क्या है पिता जी तेरे लिए बेटि बहार कहकर चुरा मनें क्या आपरण उल्लट धिये है न उसके बाद से अनुझे क्या क्या आपरण उल्लत दिया आपरन इस धका हुआ बस था उसका उनुझे उलट दे चले, यहां लिकर आपरण अबरन में क्या पता है अबरन धका हुआ बस्त धका धका हुआ बस्त क्या तिये धका हुआ बस्त उजे थागो उन्होंने क्या क्या पलण दिया पर्दा ओके चलिए आगे देखते हैं सवन का बिलावन उस सुनाई संधिया में विकेड़ होने लगा मंता चौब थी इतना सवन यह यह कहां से लाया वह देख के उसके आँख संधिया गया और बोच्छे इतना सारा सवन कहां से आया चुपर हो मंता यह तुम्हारे लिए है तो क्या आपने सद्रू का उत्रकोंच पिता जी यह अनर्थ है अर्थ नहीं वो बोल रही पिता जी यह अनर्थ है अर्थ नहीं लोटा दीजे पिता जी हम लोग ब्रामन है इतना सोना लेकर क्या करेंगे इस पतुर्णा मुख प्राचित सामन्त बंस का अंत समीफ है बेटी किसी भी दिन सेर सा रोतास दुर्व पर अधिकार कर सकता है उस दिन मंत्री तो न रहेगा तब के लिए बेटी वो बोल रहे कि कभी में आकर्मन हो सकता है उस समय मेरा मंत्री तो नहीं रहेगा तब तक के लिए बेटी है ना हे भगवान बिप्ता के लिए इतना आयोजन परन पिता की इच्छा के ब्रुद इतना साहत पिता जी क्या भी भीख न मिलेगी वह बोल रहे कि हुआरे के हाले के पाहले पिता जी क्या हमने के बार जो नहीं रहेगा तो नहीं भीख ने भी जकती है अगर नहीं होगा तहनमीक मांगे काम चला सकते हैं क्या कोई हमें दो उठी आन न देगा यह संभा है फिर दीजे पिता जी मैं का परही हूं इसकी चमक, आंखों के आंखों को अंधा मना लेकार्क देजिक भिता जी। कि जो चमक है, शु colonial की जो चमक ल sneaking है, वो हमारे आंखों को अबना रही है। मुर्ख है got काकर चूरा मनी चले गयी, उन्हों ने क्या बोला मुर्ख दूसरे दिन जब बोली का ताता आ रहा था मंत्री चुरामनी का हित है धक धक करने लगा वे अपने को रोत ना सके है ना उन्होंने जाका रोता सुदुरी के तोरण पडूलियों का आबरर में खुलवाना चाहा पठानों ने कहा यह महिलाओं का आपमान करना है यह महिलाओं का आपमान करना है बात बढ़ ली गई तलवारे खीची मंत्री वही माडे राजा नारानी और उनको चल्ली सेरसा के हाथ पड़े निकल गई मंता रोली में भरे हुए पठाद सब्सक्राइब करने के लिए चपंचवी वर्डिये विच्छुत पहले मिलते थी उसी सूत के मना भगवान से मलिक छाया में क्या करते हैं एक जोपड़ी में दीपालों में एक इस्त्री का पाड़ एक इस्त्री क्या करें थी पाड़ कर रहे थी जहां गौतम का उपड़ेश ग्रहन करने के लिए पंच वर्डिये विच्छु पहले मिले थी उसी स्थूप के भवान भवना में से की मलिक छाया में एक जोपड़ी के दीप लोग में एक इस्त्री पाड़ कर रही थी अन्याय प्रिश्वन्तो मा ये जाना परिवर आसते हैना पाड़ रुख गया एक विजन को हतास आपनी दीपक के मंद प्रकास में सामने खड़ी थी इस्त्री उठी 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 उसने कपाड बन करना चाहा प्रंद उस व्यक्ति ने मता मुझे आसरे चाहिए उसने जैसे दरवजा बन करना चाहिए तो वो व्यक्ति क्या मुझे आसरे तुम कौन वो इस्त्री ने पूछा हैना मैं मुगल हूँ चोन्साा यूद में सीर्षा से बीपन हो कर रप्षा इस रात आज आगे चलने ज़्मर्थ और लीडर और तो इसलिए आप मुझे अपने सरण में रखी ओके ऐसे क्या से से इसरी ने अपने होट काट लिये हां हमाता पड़ांतु तुम भी वैसे ही कुरूर हो वही विशल रखती की प्यास वही नेश्टूरता परती भी तुम्हारे मुख पर भी है सैने कि मेरी कुटी में पर अने किन लिये नहीं है आप कहीं और जाके आसरे अपना भूंड लिजी है ना असर वही पास आया मंता ने रूप कर कहा मैं नहीं जानती कि वह सहंसा था या साधर सधारन मुगल पर एक दिन इसी जोपरी के नीचे वह रहा मैंने सुना था कि वह मेरा घर बनवाने की आ मखान बना आर्या मौर में अपने चीर विश्राम द्री ना घा सब्सक्राइब दहना,ेलक वाूब्हा वह में पास सब्सक्राइब पूर जाना है ना मतलब प्राण निकल जाना तो फिर वो क्या बोल रही है कि प्राण प्रखेरों पूर गे वहां एक अस्ट कोण मंद्र बना वा उस पर सीला लेक लगाया गया लगाया गया सीला लेक लगाया गया वहां पर सीला लेक लगाया गया साथो देश के नरेश हुमाय में एक दिन यहां विश्राम किया था क्या किये थे नरेश गुमाय में एक दिन यहां यांके विश्रा मिन्स अराम करने अराम किये थे उनके पुत्र अक्वर ने उनके असे इस मिर्थी में यह विसाल गगन चुंबी मंदिर बनवाया था उनके याद में क्या किया था यह गगन चुंबी मंदिर बनवाया था पर उसमें मामता का कहीं नाम न था, मामता का कहीं जिग्री नहीं था बच्चों, तो यह आपका चेप्टर कंप्रीट हो गया, यह अभी हम सब्दात में आपको लिखवा देती हूं, है ना? क्या कि जहीं शेती ही? क्या क्या कॉप्चुन कि यह, शेती है रगया डा हमता है बच्चों का क्या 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 हRIA .... भवन के खाटक के पास कमड़ा भवन के खाटक के पास हाटक के पास कमड़ा हाटक के पास कमड़ा है ना घा थ्रीन भुर्ण थ्रीन घास का समूँ घास का समूँ घास का समूँ जाड़ी इसको जाड़ी भी बोलते हैं चलिए लिखें विए तिक्छन तेज तिक्छन तेज क्या लिखें विए तेज तेज प्रवा प्रवा बहाव बेदना पीरा दुख पीरा दुख खीगे चलिए विकल वेचें बेचें विकल वेचें वेचें वेवास्थिट बेवास्थित पीरित पीरित क्या लिए लेंगे? पीरित ओके बच्चों बेवास्थित पीरित चलिए इरेज मैं कर देती हूँ आपने क्ली रहोंगे बेवास्थित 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 फैल जाना, उतकोच, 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 गूस रिसवत, क्या है, गूस, रिसवत, रिसवत, उतकोच means गूस और रिसवत, विकर्ण गोना, ठैल जाना, हैना, प्राचीर, प्राचीर, प्राचीर का क्या लिएगे, चाट दिवाडी, चाट दिवाडी, चाट दिवाडी, हैना, विभूती, विभूती, विभूती मिल्स, सम्रिधी प्राचीर, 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 प् संकट संकट ग्रस्थ संकट ग्रस्थ वी पर मिल संकट का चलिए अभी आगे और लिखा देते हूं दो चाल है है ना आत आत ताई यहां लिखा देते हूं आत ताई यहां अन्याई अन्याई वी रख वी रख खी दुखी दुखी म्रीग दुखी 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 क्या लिखेंगे सीकाडी दुखी अन्याई सीकाडी ह्सायो के भै ते मुरीगो के Ό है मुरीगो के के छिपने का छिपने का वाँ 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 बाँ चिपने का वह बन जिसमें पर्याप्त मिर्ग हो जिसमें पर्याप्त मिर्ग हो यह नीचे लिखने में प्राशा पर्याप्त मिर्ग हो आपको दिखेगा है ना जीड जीड दिखें जीड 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 मिन्स ब्रीद ब्रीद ओके बचों यह आपका सब्दार्थ हो गया और एक्स्प्रेंड हो गया तो आज की लिवत इसना ही ओके हरियों थैंक्यू झाल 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 झाल